डियर स्टूडेंट्स, मैं Ramawatar Kantiwal आपके इस YouTube channel online English classes by Ramawatar Kantiwal में सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। स्टूडेंट्स, इससे पहले वीडियो में हमने chapter number four the tale of the Bishnois, बिश्नोइयों की कहानी का फर्स्ट पार्ट पढ़ा था। उसके आखिर में हमने पढ़ा था कि लगभग तीन हजार वर्ष पहले पश्चिम एशिया और मध्य एशिया से बड़ी संख्या में पशुपालक भारत में आने लगे। उनमें से कुछ तो मारवाड़ में फैल गए। हालाँकि भीलों ने उनके अतिक्रमण का प्रतिरोध किया, लेकिन आक्रमणकारियों के पास घोड़े और श्रेष्ठ हथियार थे और इसलिए शीघ्र ही उन्होंने भीलों पर काबू पा लिया। फिर भी भूमि असीमित प्रतीत होती थी और भील लोग अरावली पर्वत की ओर कुछ पीछे हट गए और फिर धीरे-धीरे मारवाड़ की जनसंख्या में वृद्धि हो रही थी। स्टूडेंट्स, आज हम उसी का सेकंड पार्ट पढ़ेंगे। But as centuries passed, the large herds of cattle began to affect the vegetation. लेकिन जैसे जैसे शताब्दियां बीतती गई, पशुओं के बड़े समूह वनस्पति को प्रभावित करने लगे। बट लेकिन एज जैसे जैसे या ज्यों ज्यों सेंचुरी शताब्दियां पास्ट बीतती गई, the large herds of cattle तो पशुओं के बड़े समूह बिगिन टू अफेक्ट प्रभावित करने लगे द वेजिटेशन वनस्पति को। The seedlings and saplings were grazed down and had little chance to grow. अंकुरित पौधे और छोटे पौधे चर लिए गए और उनके उगने की संभावना बहुत ही कम थी। सीडलिंग्स अंकुरित पौधे एंड सेपलिंग्स छोटे पौधे वर ग्रेज डाउन चर लिए गए किसके द्वारा? पशुओं के द्वारा। And had little chance to grow और उनके उगने की संभावना बहुत ही कम थी। चांस मीन्स यहाँ संभावना, ग्रो उगना। Invaders and the tribal Bhils found less and less to sustain themselves. आक्रमणकारियों तथा जनजातीय भीलों को अपना अस्तित्व बनाए रखना कठिन प्रतीत होने लगा।
इन्वेडर्स आक्रमणकारी एंड द ट्राइबल भील्स और जनजातीय भीलों को फाउंड प्रतीत होने लगा less and less to sustain अपना अस्तित्व बनाए रखना कठिन प्रतीत होने लगा। Finally the thirteen century AD saw the final conquest of the Bhils by the Rathods of Kannauj. अंत में तेरहवीं शताब्दी ईसा के पश्चात ने कन्नौज के राठौड़ों द्वारा भीलों पर अंतिम विजय देखी। फाइनली अंत में द थर्टींथ सेंचुरी तेरहवीं शताब्दी एडी अर्थात ईसा के पश्चात सा देखी द फाइनल कॉन्क्वेस्ट अंतिम विजय देखी ऑफ द भील्स भीलों पर देखी। किसने? By the Rathores of Kannauj Kannauj के राठौड़ों के द्वारा। The Rajputs now ruled the whole of Marwar. अब संपूर्ण मारवाड़ पर राजपूतों का शासन हो गया था। Rajput now ruled ruled means शासन हो गया द होल ऑफ मारवाड़ संपूर्ण मारवाड़ पर। In the year 1451 AD during the reign of Rao Jodhaji, one of the bravest of the Rathod kings, an extraordinary child was born in the village of Pipasar. सन चौदह सौ इक्यावन में राव जोधा जी जो सबसे वीर राठौड़ राजाओं में से एक थे, के शासनकाल में पीपासर गांव में एक असाधारण बच्चे का जन्म हुआ। In the year 1451 AD सन चौदह सौ इक्यावन में ईसा के पश्चात during the reign of Rao Jodhaji Rao Jodhaji के शासनकाल में one of the bravest of the Rathore kings जो सबसे वीर राठौड़ राजाओं में से एक थे, तो उनके शासनकाल में an extraordinary child was born एक असाधारण बच्चे का जन्म हुआ in the village of Pipasar Pipasar गांव में। His father was the headman Thakur Lohat and his mother was Hansa Devi.
उसके पिता सरदार ठाकुर लोहट और उसकी माता हंसा देवी थी। जिस असाधारण बच्चे का जन्म हुआ उसके पिता का नाम सरदार ठाकुर लोहट और उसकी माँ का नाम हंसा देवी थी। The boy was called Jambaji. लड़के को जाम्बाजी के नाम से पुकारा जाता। As a little boy he was given the task of looking after the father's his father's large herd of cattle and sheep. जब वह छोटा बच्चा था तो उस समय उसे अपने पिता के मवेशी तथा भेड़ों के बड़े झुंड को चराने का काम दे दिया गया। एज ए लिटिल बॉय, जब वे छोटे बच्चे थे, ही वाज गिवन उन्हें दे दिया गया द टास्क कार्य किसका, ऑफ लुकिंग आफ्टर देखभाल करने का, किसका, after his father's large herd of cattle, अपने पिता के मवेशी एंड शीप और भेड़ों के बड़े झुंड को चराने का काम। It was great fun to take the animals out grazing, lie in the shade of a khejri tree and watch the herds of black buck. पशुओं को चराने के लिए ले जाना, खेजड़ी के वृक्ष की छाया में लेटना और काले हिरणों के झुंडों को देखना बहुत ही आनंददायक था। इट वाज ग्रेट फन, बहुत ही आनंददायक था, to take the animals out grazing, पशुओं को चराने के लिए बाहर ले जाने में, lie in the shades of a khejri tree, और खेजड़ी के वृक्ष की छाया में लेटना, लाई मीन्स लेटना, शेड छाया, and watch the herds of black buck, और काले हिरणों के झुंडों को देखना, वॉच मीन्स देखना, हर्ड्स झुंड एंड ब्लैक बक काले हिरण। Jambaji was fascinated by the lithe grace of this handsome antelope. इस तेज चलने वाले पशु अर्थात हिरण की शानदार चाल जाम्बाजी को अत्यंत रुचिकर लगती थी। एंटीलोप, यहाँ हैंडसम एंटीलोप यानी हिरण, तेज चलने वाला सु हिरण। And thought that there was no sight more enthralling than a fight between two well grown stags.
और वे सोचते थे कि दो वयस्क बारह सिंगों की लड़ाई के दृश्य से अधिक सुंदर कोई दृश्य नहीं था। मोर इंथ्रिलिंग, अधिक सुंदर दृश्य। When Jambaji was 25 years old, जब जाम्भाजी 25 वर्ष के हो गए, a great disaster overtook the whole rain region, तो पूरे क्षेत्र में एक बड़ी आपदा आई। ग्रेट डिजास्टर बड़ी आपदा, ओवरटुक आई, the whole region पूरे क्षेत्र में। The small quantity of rain that used to come regularly ceased altogether. थोड़ी मात्रा में वर्षा जो नियमित रूप से आया करती थी वह बिल्कुल बंद हो गई। The small quantity of rain, बारिश की अल्प मात्रा, that used to come regularly, जो नियमित रूप से आया करती थी, सीज्ड ऑल टुगेदर, वह बिल्कुल ही यानी पूरी तरह से बंद हो गई। सीज्ड बंद हो गई एंड ऑल टुगेदर पूरी तरह से। The worst sufferers were the cattle, सबसे अधिक कष्ट पशुओं को हुआ। In the first year of drought they could eat the bajra straw stored in the houses. सूखे के पहले वर्ष में वे घर में रखे हुए बाजरे के भूसे को खाते थे। The second year was very bad, और दूसरा साल बहुत खराब था। There was not a blade of grass left standing anywhere, कहीं पर भी घास का एक तिनका भी दिखाई नहीं देता था। ब्लेड मीन्स तिनका, ऑफ ग्रास घास का। People hacked at any trees they could find, कोई भी वृक्ष जो लोगों को मिलता उसे काट देते थे। And feed the animals on the leaves, और उसकी पत्तियाँ पशुओं को खिलाते थे। But even so there was not enough browse for all the hungry animals, लेकिन फिर भी समस्त भूखे पशुओं के लिए पर्याप्त मात्रा में चारा नहीं मिलता था। इनफ मीन्स पर्याप्त एंड ब्राउज मीन्स चारा। And the drought continued for eight consecutive years, और ये सूखा लगातार आठ वर्षों तक रहा। कॉन्सिक्यूटिव लगातार, एट ईयर्स आठ वर्षों तक रहा। स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। इसका रिमेनिंग पार्ट अगले वीडियो में दिया जाएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Have a nice day.